हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल इंट्रीविट इंट्रटेन्मेंट में तो आज में लेकर क्या हो टॉप टेन मुविस के बारे में एक बड़ा सब्डेट तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राब करके बेल आगान को जुरूर प्रेस कर दें ताके मुझे इसी तरह से मोटिवेशन मिलता रहे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं 2020 में बॉलिवुड ने चार ओल्टाइम ब्लॉकबास्टर और कई सुपर हिट फिल्में दिया था लेकिन इस साल बॉलिवुड उस लेवल का धमाका नहीं कर पा रहा है बॉक्स ओफिस पर लेकिन बॉलिवुड की तरह से कुछ ऐसी फिल्में आ रही है जो कि बॉक्स ओफिस पर बहुत बड़ा धमाका करने वाली है और ओडियन्स भी इस फिल्म का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं तो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए सीधा पॉइंट की बात करते हैं नबर 10 पर है सिंगम अगैन बॉलिवुड की काफी बड़ी फिल्म है ये सिंगम अगैन की तीसरी और रोही सेटि की कौप यूनिवर्स की पाचवी फिल्म है जिस फिल्म को हमेशा की तरह रोही सेटि डायक्ट कीko हैं फिल्म के में लीड में अजय देवगन बाजी राओ सिंगम के रोल में धमाल करने वाले हैं इनके साथ बहुं सारे एक्टर्स दिखाई देंगे सिंगम आगेन कॉप यॉनिवर्स की सबसे बड़ी फिल्म है जो कि दिवाली 2024 के मौके पर आने वाली है नमबर नाइन पर है किंग किंग बॉलिवूर के आने वाली एक बिग बजट एक्टन थिरिलर फिल्म है जिस फिल्म को सुजय घुस डिरेक्ट करेंगे जो कि अपनी सॉलिड थिरिलर फिल्मों के लिए फेमस है इस फिल्म में सारु खान के साथ उनकी बेटी सुहाना खान दिखाई देंगी लीड रोल में मुवी में सारु खान एक डॉन का रोल प्ले करने वाले है जो कि 60 साल की उमर का होगा जी हाँ एसार के को डॉन के रोल में एक बार फिर से देखने के लिए ओडियन सुपर डूपर एक्साइटेड है फिल्म को सारु खान ओफिसली कनफर्म कर चुके है एसार के 2023 में हैट्रिक हिट फिल्म दिये थे पाठान, जवान और डंकी पर 2024 में इनकी कोई फिल्में नहीं आने वाली किंग 2025 के मौके पर बिग स्क्रिम पर रिलीज होगी ये फिल्म इस साल की सबसे मर्चा वेटेड फिल्मों में से एक है इस होरोर कॉमेडी फिल्म का ओडियन सबसे ज़्यादा वेट कर रहे हैं क्योंकि ये फिल्म काफी अच्छी होरोर कॉमेडी इस तरी का सीक्वल है जो कि बॉक्स ओफिस पर सुपर डूपर हिट रही थी इस तरी फिल्म दिनेस विजय की सुपर नेच्रल यूनिवर्स की पाचवी फिल्म होगी अमार कोशिक के डिरेक्शन में बने ये कॉमेडी होरोर फिल्म अब 15 अगस्त के मौके पर देखने को मिलेगा नमबर 7 पर है लाहौर 1947 ये फिल्म बॉलिवुड की एक काफी बरी फिल्म है जिस फिल्म में सनी देवल और प्रिती जिंटा बत और लीड रोल में दिखाई देंगी इस पिरियट ड्रामा फिल्म को राजकुमार संतोसी जी डिरेक्ट कर रहे हैं जो कि कई अच्छी फिल्मों को डिरेक्ट कर चुके हैं गदर टू के सांदार सक्सेस के बाद सनी देवल की ये बरी फिल्म आने वाली है तो सबको उमीद है कि ये फिल्म भी बॉक्स ओफिस पर पैसों का तूफान लेकर आएगी फिल्म को आमिर खान प्रोडूस कर रहे हैं फिल्म में आमिर खान का स्पेशल कैम्यू भी होगा ये मर्चावीटेड फिल्म हमको दोहजर पाचीस में देखने को मिलेगा नमबर सिक्स पर है लव एंड वार ये फिल्म बॉलिवुड की तरफ से आने वाली एक एक्सन लव इस्टोरी फिल्म है जिस फिल्म का बिगेस अनाउंसमेंट ओलेडी हो चुका है फिल्म को डिरेक्ट संजे लिला भनसाली करेंगे फिल्म के में लीड में रनभीर कपूर आलिया भट विकी कोसल जैसे सॉलिड एक्टर एक साथ देखने को मिलेंगे लव एन वार एक लव ट्रेंगल होगा जिसके बैग्रॉंड में वार होगा फिल्म के में लीड में रनभीर कपूर ग्रेशेट करेक्टर में नजर आने वाले है जी हाँ ये फिल्म एक बिग बजट मुवी होने वाली है संजलीला भनसाली की बाकी फिल्मों की तरह भनसाली की फिल्म है तो बॉक्स ओफिस पर धमाका पर धमाका पक्का होगा लव एन वार रनभीर कपूर और डेरेक्टर संजलीला भनसाली का सेकेन कोलाबरेशन होने जा रहा है इनकी फर्स्ट मुवी सवरिया बॉक्स ओफिस पर बहुत बरी डिजास्टर रही थी जो की रनवीर कपूर की पहली फिल्म थी तो देखते हैं बॉक्स ओफिस पर ये फिल्म कैसा कलेक्षन करती है ये फिल्म बॉलिवुड की वन अप दा मोस्ट एंटी सिपिडेंट फिल्म है जो कि किरिस्मत दोहजर पचीस के खास मौके पर आने वाली है नमबर फाइब पर है वार टू 2019 में आई मेगा ब्लोकबस्टर फिल्म वार जिस फिल्म ने बॉक्स आफिस पर 475 करोर का कलेक्शन किया था ये फिल्म उसी फिल्म का सीक्वल होने वाला है सबको उमीद है कि वार टू फिल्म भी वार की तरही बॉक्स आफिस पर तगरा कलेक्शन करेगी क्योंकि फिल्म के में लीड में रितिक रोशन के साथ सौथ के बड़े सूपर स्टार जोनियर एंटियार मेन रोल में होंगे दोनों का फिल्म में एक एपिक फेस ओफ होगा बॉलिवूड की ये एक काफी बड़ी फिल्म है जो कि 14 अगस 2025 के मौके पर देखने को मिलेगा नमबर 4 पर है सिकंदर ये फिल्म काफी स्पेसल मूवी रहने वाला है क्योंकि इस मूवी को सौथ के फेमोस डिरेक्टर एर मुर्गदोस डिरेक्ट करेंगे जो कि बॉलिवूड को गजनी और हॉलिडे जैसी बड़ी हिट फिल्म दे चुके है ये फिल्म एक एक्शन ख्रिलर फिल्म होगी एक्शन के साथ साथ फिल्म में इमोसन भी तगरा होगा फिल्म में हमको एक स्ट्रॉंग सोसल मैसिज देखने को मिलेगा इस फिल्म के में लिड में सलमान खान के साथ पहली बार रस्मिका बंदना नजर आने वाली है वही फिल्म के मेन विलन सत्य राज होंगे ये फिल्म बॉलिवूड के मर्चा वेटिड प्रोजेक्ट है जिसके प्रोड्यूसर साजिद नाडिया वाला प्रोड्यूस कर रहे हैं 400 करोड के भारी भर कम बजट पर सिक अंदर फिल्म 2025 के इत के मौके पर देखने को मिलेगा नंबर थिरी पर है क्रिस फोर क्रिस फोर मुवी बॉलिवूड फिल्म इंडेस्टिस के तरफ से आने वाली बिगेश्ट मुवी होने वाली है जिस फिल्म का दर्सक सदियों से वेट कर रहा है फिल्म के कोपर रोड्यूसर सिधारत आनंद हाल ही में कनफर्म कर चुके है कि ये फिल्म बहुत जल्दी शुरू होने वाली है ये फिल्म इंडियन सिनिमा की आने वाली एक काफी बरे सुपर हीरो मुवी होगी जिस फिल्म को काफी बरे बजट और बरे स्किल पर तयार किया जाएगा नए अपडेट की अकॉर्डिंग रितिक रोशन वर टू मुवी को कम्पलिट करने के बाद इस सुपर हीरो फिल्म की सुटिंग सुरू कर देंगे मतलब ये फिल्म हमको 2026 में देखने को मिलेगा नमबर टू पर है रामायन रामायन फिल्म बॉलिवूर की तरफ से आने वाली एक मैगनम ओपस फिल्म होगी ये फिल्म एक एपिक हिस्टोरिकल ड्रामा फिल्म होगी जो की अब दो पार्ट में आने वाली है ये फिल्म से आडियन्स को हाई एक्सपेक्टेशन है क्यूंकि फिल्म एपिक रामायन पर बेश्ट होगा ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर तगरा कलेक्शन करने का दम रखती है ये मूवी हिंदी सिनिमा के सबसे बरी और सबसे महेंगे फिल्म होने जा रही है फिल्म का बजट 835 करोड होने वाला है जो की बहुत ज्यादा है ये फिल्म हमको 2026 में देखने को मिलेगा नमबर वन पर है बॉर्डर टू इस फिल्म के अनॉंसमेंट होने के बाद लोग बोलना सुरू कर चुके हैं कि ये फिल्म 500 करोड का नेट कलेक्शन करने वाली है क्यूंकि ये फिल्म आल टाम ब्लोकबस्टर वार मूवी बॉर्डर का सीक्वल रहने वाला है जिस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर जोड़दार कमाई किया था बॉर्डर सिर्फ मूवी ही नहीं काफियों का इमोशन है फिल्म के में लीड में सनी देवल एक बार फिर से दिखाई देंगे और साथ में आश्मान खुराना और बहुत सारे एक्टर्स नजर आएंगे बॉर्डर वन की कास्टिंग लाजवाब थी तो देखते हैं इस फिल्म की कमप्लीट श्टार कास्ट कैसी होती है ये फिल्म इंडिया की सबसे बरी वार फिल्म रहने वाली है जिस फिल्म के डिरेक्टर अनूराग सिंग होंगे वहीं पार्ट वन के डिरेक्टर जेपी दता थे बॉर्डर 2 फिल्म 23 जन्वरी 2026 के मौके पर देखने को मिलेगा तो क्या ये फिल्म भी गदर 2 जैसे बॉक्स ओफिस पर गदर मचाएगा नीचे कॉमेंट में आप सब जरूर बताईए तो ये थी बॉलिवुड की तरफ से आने वाली 10 सबसे बड़ी फिल्म जो कि बॉक्स ओफिस पर तगरा कलेक्शन करने का दम रखता है तो आप लोग कौन से फिल्म का सबसे ज़्यादा वेट कर रहे हो नीचे कॉमेंट में जरूर बताईए इस वीडियो में इतना ही बाकी वीडियो में कुछ अच्छा लागा कुछ खराब नीचे कॉमेंट में जरूर बताईए अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज मेने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जुरूर क्रेस कर दे मिलता हो नेक्ट वीडियो में टाटा वाई बाई टेक केर